नमस्कार दोस्तों, जैसा कि दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि अपने वीडियो पर ज़्यादा व्यूज और सब्सक्राइबर्स पाने के लिए सबसे पहले आपको अपने वीडियो का thumbnail बनाना आना चाहिए। अगर आपके वीडियो का thumbnail बढ़िया है तो लोग आपके वीडियो पर ज़्यादा क्लिक करेंगे, आपके वीडियो को देखेंगे और सब्सक्राइब भी करेंगे। तो इसके लिए दोस्तों आपको एक बढ़िया सा thumbnail बनाना आना चाहिए। तो कैसे बढ़िया से thumbnail बनाएंगे आज के इस वीडियो में आप सभी को सब कुछ डिटेल से बताने वाला हूँ। दोस्तों अगर आपका वीडियो का thumbnail बढ़िया होगा तो आपका सीटीआर भी बढ़िया होगा, क्लिक थ्रू रेट, यानी कि दोस्तों लोग आपके वीडियो पर ज़्यादा क्लिक करेंगे, इससे आपका सीटीआर बढ़िया होगा और यूट्यूब आपके वीडियो को प्रमोट करेगा, ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएगा। तो दोस्तों इसके लिए इस वीडियो में आप सभी को सब कुछ डिटेल से सिखाने वाला हूं, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल वाले आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
तो जैसा कि दोस्तों हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पर, तो आप सभी को अपने मोबाइल फ़ोन से यूट्यूब वीडियो के लिए एक बढ़िया से thumbnail बनाने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में पिक्सल लैब एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा। तो पिक्सल लैब इंस्टॉल करने के लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर को ओपन करना होगा, उसके बाद सर्च करना होगा। आप वहाँ से जाकर पिक्सल लैब एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेंगे, उसके बाद ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आप सभी के सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद इस टेक्स्ट को यहाँ पर कट कर देते हैं। कट करने के बाद सबसे पहले ऊपर आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आप यहाँ इमेज साइज पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ कस्टम पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ youtube thumbnail पर क्लिक करेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर रेशियो इतना आ चुका है, तो आपके youtube thumbnail का रेशियो इतना ही होना चाहिए। उसके बाद ओके पर क्लिक करेंगे। ओके पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके thumbnail का बैकग्राउंड वीडियो कुछ इस तरह का होगा। तो आप अपने बैकग्राउंड वीडियो को चेंज करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ कलर पर क्लिक करेंगे। कलर पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ जिस भी कलर में अपने बैकग्राउंड को करना चाहते हैं यहाँ पर कर सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों मैं यहाँ पर एक कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों मैं अपने youtube thumbnail के लिए इस तरह का बैकग्राउंड यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद यहाँ पर राइट टिक पर क्लिक करता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर बैकग्राउंड कुछ इस तरह का हो गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप अपने गैलरी का कोई भी बैकग्राउंड लेना चाहते हैं तो आप यहाँ फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपका गैलरी यहाँ पर ओपन हो जाएगा। आप अपने गैलरी से कोई भी यहाँ पर फोटो ले सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर इस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ शेप पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ जो भी शेप सेलेक्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो मैं ये वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद इसके साइज को थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। बड़ा करने के बाद इसको कुछ इस तरह से रख देता हूँ। उसके बाद यहाँ राइट टिक पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर इसको ऊपर कर देते हैं। ऊपर करने के बाद स्ट्रोक पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर इसको अनेबल कर देते हैं।
और यहाँ पे इसकी कलर को यहाँ पर ब्लैक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर स्ट्रोक बिट्स को यहाँ पर वन कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ राइट क्लिक करता हूँ। अभी आप देख सकते हैं मेरा बैकग्राउंड कुछ इस तरह का हो चुका है। उसके बाद आप यहाँ इस पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ इसको लॉक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर एक फ़ोटो ऐड कर लेता हूँ। तो फ़ोटो ऐड करने के लिए आप यहाँ इंपोर्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अपने गैलरी से कोई भी एक फ़ोटो यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे जो भी आप लगाना चाहते हैं। यहाँ पर इसको क्रॉप कर लेते हैं। उसके बाद आप यहाँ राइट टिक पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर मैं अपने फ़ोटो को लगा देता हूँ। इसके साइज को थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ और यहाँ अपने फ़ोटो को कुछ इस तरह से लगा देता हूँ। उसके बाद इसको स्क्रॉल करके ऊपर करता हूँ, स्ट्रोक पर क्लिक करता हूँ। इसको यहाँ पर आप अनेबल कर देंगे। इसको आप यहाँ किसी भी कलर में कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का लग रहा है। अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। यहाँ पर कट कर देता हूँ। कट करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ पर ऊपर करेंगे, यहाँ पर आपको एक शेडो का ऑप्शन दिखाई देगा, आप इस पर क्लिक करेंगे, इसको अनेबल करेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं शेडो कुछ इस तरह का हो जाएगा। यहाँ पर ब्लर को इसको कम कर देते हैं। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है। राइट क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पर टेस्ट ऐड करना होगा। तो टेस्ट ऐड करने के लिए आप यहाँ प्लस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद टेस्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ न्यू टेस्ट पर डबल बार टैप करेंगे। उसके बाद आपका यहाँ पर न्यू टेस्ट लिखा होगा, इसको कट कर देंगे। आप यहाँ अपने thumbnail में जो भी लिखना चाहते हैं यहाँ पर लिख सकते हैं। तो जैसा कि मैं यहाँ पर thumbnail लिख देता हूँ, thumbnail. उसके बाद डन पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ ओके पर क्लिक करता हूँ। ओके पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं thumbnail लिखकर आ चुका है। तो यहाँ इस पर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर फॉन्ट को इसके चेंज कर देता हूँ। तो हाँ माई फॉन्ट पर क्लिक करता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने काफ़ी सारा फ़ॉन्ट यहाँ पर डाउनलोड कर रखा है। तो आप भी इस फ़ॉन्ट को गूगल पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। पिक्सल लैब फ़ॉन्ट लिखेंगे, उसके बाद वहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप इसको ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर इसको अप्लाई करता हूँ। अप्लाई करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा फ़ॉन्ट कुछ इस तरह से टेस्ट हो चुका है। उसके बाद ओके पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ इस टेस्ट को थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ और यहाँ पर सेट कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर इसका कलर चेंज कर देता हूँ। इसको यहाँ पर रेड कलर में कर देता हूँ। यहाँ पर कलर आप सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद राइट क्लिक पर क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर से आप यहाँ स्क्रॉल करके इसको ऊपर लेकर जाएंगे। उसके बाद यहाँ स्ट्रोक पर क्लिक करेंगे, इसको अनेबल कर देंगे। आप यहाँ स्ट्रोक कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसा कि मैं यहाँ पर व्हाइट कलर का सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आप यहाँ स्ट्रोक बिट्स को यहाँ पर कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप जैसा भी करना चाहते हैं यहाँ पर कर सकते हैं। तो जैसा कि मैं यहाँ पर इतना ही रहने देता हूँ। उसके बाद यहाँ राइट टिक पर क्लिक करता हूँ। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं thumbnail लिखा है, कितना बढ़िया लग रहा है। उसके बाद फिर से टेस्ट पर क्लिक करता हूँ। टेस्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर लिख देता हूँ कैसे बनाएं, क्योंकि मेरा वीडियो का टॉपिक है thumbnail kaise banaye, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कैसे फिर बनाएं। यहाँ पर डन पर क्लिक करता हूँ, फिर से ओके पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर इसके फ़ॉन्ट को चेंज कर देता हूँ। तो यहाँ पर स्क्रॉल करके इसको ऊपर करेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं ए वाले बटन पर होगा तभी यहाँ पर फ़ॉन्ट आएगा। तो इसके फ़ॉन्ट पर क्लिक करता हूँ। फ़ॉन्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कोई एक बढ़िया फ़ॉन्ट सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ इसको सेट कर देते हैं। सेट करने के बाद इसके बैकग्राउंड को यहाँ पर अनेबल कर देते हैं। तो बैकग्राउंड पर क्लिक करते हैं। उसके बाद अनेबल्ड पर यहाँ पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्लैक कलर का बैकग्राउंड लग चुका है। तो इसके कलर को यहाँ पर चेंज कर देते हैं, यहाँ पर व्हाइट कलर कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं पैडिंग को यहाँ पर बढ़ा देते हैं, यहाँ पर बढ़ा देते हैं दोनों तरफ से। उसके बाद सबसे नीचे चले जाएंगे, इसको भी यहाँ पर बढ़ा देंगे। उसके बाद यहाँ राइट टिक पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ कलर पर क्लिक करेंगे और यहाँ आप इसका जो भी कलर देना चाहते हैं दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पर ब्लैक ही कर देता हूँ। उसके बाद राइट टिक पर क्लिक करता हूँ। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना बढ़िया देखने में लग रहा है thumbnail kaise banaye. उसके बाद दोस्तों यहाँ से फिर एक फ़ोटो ऐड करता हूँ। तो इसके लिए आप यहाँ प्लस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपका गैलरी यहाँ पर ओपन हो जाएगा। आप यहाँ कोई भी फ़ोटो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने पहले एक thumbnail बना रखा था, उस thumbnail को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो इस thumbnail को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ, ओके पर क्लिक करता हूँ। ओके पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं इसके साइज को यहाँ पर थोड़ा छोटा कर देता हूँ। तो यहाँ पर इसके साइज को यहाँ पर कुछ इस तरह से कर देता हूँ, थोड़ा और बड़ा कर देता हूँ। बड़ा करने के बाद इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ स्क्रॉल करके ऊपर इसको लेकर जाएंगे। उसके बाद स्ट्रोक पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर इसको अनेबल कर देंगे और यहाँ पर ब्लैक कलर सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद इसके साइज को थोड़ा इंक्रीज कर देंगे। उसके बाद यहाँ इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा thumbnail बन के रेडी हो चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना बढ़िया thumbnail लग रहा है। तो इस तरह दोस्तों आप अपने मोबाइल फोन से पिक्सल लैब एप्लीकेशन से एक बढ़िया से thumbnail बना सकते हैं, जिससे लोग आपके वीडियो पर ज़्यादा क्लिक करेंगे अगर आपका thumbnail बढ़िया होगा तो। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियो को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल वाले आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।